दूँगा।
Shivam Tyagi Shivam Tyagi आपके पास मैं आता हूँ।
कोई दिक्कत नहीं।
भारतीय जनता पार्टी यूज़ कर रही है हिंदुओं का। और अगर भारतीय जनता पार्टी से लड़ना है तो अंसार रजा ने बोला कि धर्म तो अब ज़रूरी हो गया है, ये मजबूरी नहीं रहा, ये ज़रूरी है bjp से अगर लड़ना है तो।
अंसार रजा जब 20-30 साल के या 10-15 साल के रहे होंगे, धर्म धर्म जब भी उतना ही ज़रूरी था। लेकिन दिक्कत यह तब ये देख नहीं पाते थे, आजकल bjp की सरकार है, चारा चल नहीं रहा तो आजकल ये कुछ ज़्यादा ही देख रहे हैं। एग्ज़ाम्पल के तौर पे 2 नवंबर 1966 को 375 कार सेवकों को इंदिरा जी ने पार्लियामेंट के चारों तरफ़ घेर के गोलियों से भून दिया, मार दिया। क्या वो धर्म की राजनीति नहीं थी? 1984 में एक रिपोर्ट कहती है, वही 2 नवंबर को पांच सौ तीन सौ चौहत्तर सिखों को गोली से भून दिया। क्या वो धर्म की राजनीति नहीं थी? 90 में 2 नवंबर और 3 दिसंबर को कार सेवकों को मारा, कहा जाता है 35 थे जिनको मार दिया गया। एक श्री गंगानगर का एक व्यक्ति था, उसके माथे में सर में गोली मारी पुलिस वालों ने, उसने अपने खून से लिखा श्रीया राम, फिर से सात गोली मारी उन्होंने। क्या वो धार्मिक रंग नहीं था? आज नहीं हो रहा है अमीश जी ऐसा, आज नहीं हो रहा है। आज कहते हैं बयान दे दिया कि भाई वो दाढ़ी बता दी उसने, किसके जैसी बताई? सद्दाम हुसैन जैसी। कहते हैं धार्मिक बयान है। अब भाई लगी सद्दाम हुसैन जैसी रही है, किसी और की थोड़ी ना बता देंगे जी।
नहीं तो अब्राहम लिंकन जैसी भी तो लग सकती है, सद्दाम हुसैन क्यों दिख रही है? अब्राहम लिंकन जैसी दाढ़ी भी दिख सकती है, दाढ़ी तो आपकी भी है।
अरे अब्राहम लिंकन जैसी लग नहीं रही ना, मैं कहता हूं मेरी जैसी भी लग रही है, आप मेरा नाम रख दो, मुझे डरने और शर्माने की क्या जरूरत है।
यहाँ यहाँ चार लोगों की दाढ़ी है।
अब देखिए लग ऐसी रही है तो ऐसी रखी जाएगी। जब आदरणीय प्रधानमंत्री जी की दाढ़ी बढ़ी हुई थी तो उस पर शशि थरूर ने कमेंट किया था कि उनकी दाढ़ी के साथ साथ महंगाई और तमाम चीजें जोड़कर वो कर दी थी, तो आज इनको इतना दर्द क्यों हो रहा है? देखिए जो सद्दाम हुसैन की सोच रखने वाला है उसका वही नाम रखा जाएगा, वही रखा भी जाना चाहिए मेरे हिसाब से।
ठीक है ठीक है, दीपक झा,
देखिए, बड़ी हंसी आती है कि इंदिरा गांधी के सारे बयान आ जाते हैं। ताजा उदाहरण पे देखिए, किसानों की लाशें की ढेर बिछ गई, किसान कितने मारे गए आंदोलन करने में। तो शिवम त्यागी को वो दिखाई नहीं देगा। जो किसानों की बात करती थी सरकार, जो बेरोजगारों की बात करती थी सरकार।
ये दो विधायक किसानों की बात कर रहे थे, किस चारे की बात कर रहे हैं? ये जो दो विधायक कह रहे थे कांग्रेस पार्टी के कि मुसलमान देश को भी बचा सकते हैं और कांग्रेस पार्टी को भी बचा सकते हैं, और मैं मैं हिंदू इलाकों में डिस्पेंसरी नहीं खुलने दूँगा, इलाज नहीं होने दूँगा।
देखिए, मुसलमान, देखिए, हिंदू इलाकों में डिस्पेंसरी वगैरह सब खुल चुकी हैं, अगर ऐसी बात है तो खुल चुकी हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
अरे कांग्रेस के विधायक कह रहे हैं,
सुनिए, जो पिछड़े लोग हैं विकास उनका होगा ना भाई। जो पिछड़ा, सुनो, नहीं नहीं,
मतलब डिफेंस तो अच्छा होना चाहिए कम से कम,
उनको मौका दीजिए ना अपनी बात को, मैं पूछ रहा हूं
ललन पास,
मौका लीजिए,
सवाल।
ललन पासवान बिहार का विधायक है, जानते होंगे सारे लोग, शिवम त्यागी तो जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते होंगे तो नॉलेज कर लेंगे जाके। उन्होंने कहा था कि लक्ष्मी गणेश की अगर पूजा करने से ही धन संपत्ति आती तो मुसलमान गरीब नहीं होते, मुसलमानों के पास भी पैसा नहीं होता अगर बिना पूजा किए। तो ये कुतर्क की बातें भाजपा की जो लोग करते हैं। धर्म की बात आपको विकास के लिए भेजा गया, आपको राजनीति में सुचार सुचिता लाने के लिए भेजा गया, लेकिन आपने क्या किया, धर्म का तड़का लगा दिया, हिंदू मुसलमान का बात कर देते।
जी
आप कपड़े का रंग देख के मजहब बताने वाले लोग हैं, आपको भूखे सोते हुए लोग नहीं दिखाई देंगे, लेकिन भूखे सोते हुए लोगों को आप धर्म के नाम पे लड़वाना चाहते हैं।
ठीक है, आपने मुसलमान वाले बात पर जवाब नहीं दिया, मैं दोबारा इंतजार करूंगा आप जवाब दें। राजीव जेटली, राजीव जेटली
नहीं, मैं कह रहा हूं दस सेकेंड, उन्होंने सही बयान दिया है, सही बयान
सीधा बता दीजिए। मतलब
सही
कहा है उन्होंने,
हिंदू
बयान दिया, क्यों क्यों सही
बिल्कुल
धर्म के
बयान क्यों दिया?
बिल्कुल
एक सेकंड रुको, क्या सही बयान दिया?
सही बयान दिया है कि देखिए, जब हिंदुस्तान का मुसलमान अगर मज़बूत होगा और देश की तरक्की में अपना कदम मिलाएगा, तभी देश आगे रास्ते पे बढ़ेगा।
तो हिंदुओं को काटने से देश आगे जाएगा।
और वो कांग्रेस के साथ भी चल सकता है, भाजपा के साथ भी, लेकिन भाजपा ने इनके गले काट दिए तो कांग्रेस एक ऑप्शन है। कांग्रेस के साथ आएँगे, कांग्रेस के साथ कदम भी चलाएँगे
मतलब कांग्रेस, अगर कांग्रेस
अगर मुसलमान बढ़ेगा तो देश बढ़ेगा, हिंदू के बढ़ने से कुछ नहीं होता जी।
तो जाके देश का विकास होगा। बिल्कुल।
बस मुसलमान ही बढ़ना चाहिए।
अरे सुनो, हिंदू तो हिंदू तो बढ़ेंगे ही, हिंदू तो बढ़ेंगे, हिंदुओं को कोई रोक नहीं सकता।
क्यों? अच्छा जब वो हिंदू तो बढ़ेंगे ही। मतलब मुसलमान ज़रूरी बढ़ने, हिंदू बढ़े या ना बढ़े?
लेकिन ए हिंदू और मुसलमान सुन लो, हिंदू मुसलमान करने वाले ये हैं,
हाँ सुनाइए। ये देखिए, हिंदू
पर आपके
लेकिन मैं कहता हूँ
मुसलमान हम कर रहे हैं,
विधायक ने करा वो पहले।
हमारे विधायक ने इसलिए कहा क्योंकि एक वर्ग को इन्होंने कहा ना चारा बना लिया है, मुसलमान हिंदुओं को चारा बना के मुसलमानों को निगल रही है सरकार, तो ना हम हिंदुओं को चारा बनने देंगे ना मुसलमानों को निगलने देंगे।
मुसलमानों की बीन ये बजा रहे हैं, हम हिंदू मुसलमान कर रहे हैं।
ठीक है, ओके ओके, वो कह रहे सही कहा।
बात यह है।